आज का टॉपिक है Solubility। Solubility क्या होती है? The maximum amount of solute that can be dissolved in a particular amount of solvent. किसी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में कितना सॉल्यूट डिजॉल्व हो सकता है वो ही कहलाता है Solubility, ठीक है, उस पर्टिकुलर सॉल्यूट की। सो, दो तरीके से हम इसको डिस्कस कर सकते हैं। पहला है solution of solid in liquid and the other one is solution of gas in liquid. अभी जो वीडियो है ये मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, बट क्योंकि किसी वजह से वो वीडियो में वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी तो इसीलिए मैं इसमें वॉइस ओवर बाद में दे रहा हूँ, तो कुछ बीच में थोड़ा बहुत हो सकता है, बट मोर और लेस वही चीज़ है। ओके, सो सबसे पहले देखते हैं solubility of solid in liquid. अब इसमें हम सबसे पहले ना केसेस लेंगे, बेसिकली एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। तो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में हम देखेंगे कि भाई हम किसी नम, आ, पानी में, मतलब किसी अमाउंट ऑफ वाटर में नमक मिलाएंगे कुछ, ठीक है। अब वो उसमें घुलेगा, क्योंकि अब वो क्यों घुलेगा पहले हमें वो देखना है। तो भाई जब हम नमक मिलाएंगे N A C L H two O में डिजोल्व कराएंगे तो हमें पता है कि एच टू ओ के जो मॉलिक्यूल्स है वो पोलर है, H two O polar molecule है, और हमारा N A C L ionic solid है और उसको हम पोलर भी कह सकते हैं, पोल्स होते हैं, प्लस माइनस जनरेट होते हैं उस पर, तो इसीलिए N A C L will dissolve in water, ठीक है, एच टू ओ में डिजोल्व हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई आयनिक सॉलिड जो होता है वो पोलर सॉल्यूशन सॉल्वेंट या मॉलिक्यूल, या मतलब बेसिकली कोई भी चीज़ पोलर है तो उसमें आयनिक सॉलिड इजीली घुल जाएगा, या कोई भी चीज़ पोलर है तो वो पोलर में घुल जाएगा, लाइक डिजॉल्व्स लाइक वाला सिस्टम है, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक छोटा सा और आगे जाते हैं तो हमें पता है कि ये सॉल्यूशन क्या है, सैचुरेटेड है, ठीक है। अब मान लो ये सॉल्यूशन का सैचुरेशन हमने इस तरीके से डिसाइड किया है कि ये दस ग्राम इसमें हमने मिलाया तो ये दस ग्राम छोड़ो तीस ग्राम हमने इस सौ एम एल वाटर में मिलाया तो ये घुल रहा है, मतलब तीस ग्राम इस नमक की Solubility है in this hundred M L of water, ठीक है। अब इसमें हमने दस ग्राम और ऐड कर दिया तो दस ग्राम क्या करेगा, नीचे जाके बैठ जाएगा। अभी उसका मैकेनिज्म भी हम आगे देखेंगे कि वो किस तरीके से बैठता है, बट अभी के लिए वो सैचुरेशन की लिमिट को पहुंच चुका है थर्टी ग्राम पे। अब हम इसमें और डिसॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो डिसॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे केस में वो अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में आएगा कि भाई बाकी का जो बचा हुआ है, जो घुला नहीं है, वो नीचे जाके बैठ जाएगा, ठीक है। सो फर्स्ट केस में तो ये वाला था। सेकेंड एक्सपेरिमेंट जो है उसमें हम क्या करेंगे, नेप्थलीन या फिर एंथ्रेसीन को किस में डिसॉल्व करेंगे, वाटर में डिसॉल्व करेंगे। इतना ही कर लो, थर्टी ग्राम या जितना मर्जी कर लो, बट ये सॉल्यूट जो है वो सॉल्यूबल नहीं होगा वाटर में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कॉन्सेप्ट आता है लाइक डिसॉल्व्स लाइक का। तो नेप्थलीन या एंथ्रेसीन जो है वो नॉन पोलर है, it is not polar, तो वाटर पोलर है तो इसलिए उसमें वो नहीं घुलेगा।
अगला एक्सपेरिमेंट पे चलते हैं, उसमें हम देखेंगे कि बेंजीन में अब घोलेंगे। अब हमने सॉल्वेंट बदल दिया है, ठीक है, और सॉल्यूट को हम अब वही दोनों को हम एक्सपेरिमेंट इस पे भी करेंगे। नेप्थलीन को सबसे पहले बेंजीन में मिलाएंगे, because दोनों ही नॉन पोलर हैं तो नेप्थलीन बेंजीन में घुल जाएगा। हमने जितना भी अमाउंट ऑफ बेंजीन लिया हो, ठीक है, उसमें अगर हम सम अमाउंट ऑफ नेप्थलीन घुलने की कोशिश करें तो वो घुल जाएगा। अगले में बेंजीन में अब हम सॉल्ट यानी कि N A C L को घोलेंगे, but N A C L benzene में नहीं घुलेगा। क्यों? क्योंकि N A C L जो है वो पोलर है और बेंजीन नॉन पोलर है, तो इसीलिए वो उसमें नहीं घुलेगा। लाइक डिसॉल्व्स लाइक, यही है इस पूरे हमने जो पढ़ा उसका सार, ठीक है, उसका कंक्लूजन। अब हम यहाँ से सॉल्युबिलिटी को इस तरीके से कंक्लूड कर सकते हैं, the maximum amount of solute that can be dissolved in a given amount of solvent is called its solubility. ठीक है, अब यहाँ पर एक मेन uh, हम इक्वेशन लिखेंगे, that is rate of dissolution is equals to rate of crystallization. Rate of dissolution मतलब जितना घुल रहा है उतना ही क्रिस्टल फॉर्म में, मतलब उतना ही मिलके वापस से क्रिस्टल बन जा रहा है, सॉलिड बन जा रहा है। ये कब होता है? जब सैचुरेशन की स्टेज आ जाती है। ठीक है, तो मान लो हमने हंड्रेड एम एल वाटर में सबसे पहले दस ग्राम N A C L मिलाया, वो घुल जाएगा। फिर दस ग्राम और मिलाया, वो भी घुल जाएगा। फिर दस ग्राम और मिलाया, वो भी घुल जाएगा। अब हमने क्या किया, एडिशनल पाँच या दस ग्राम और मिला दिया। अब वो क्या करेगा, वो दस ग्राम जो ऑलरेडी घुला हुआ दस ग्राम है उसको डिस्प्लेस करके उसकी जगह बैठ जाएगा और वो वाली चीज़ वापस से नीचे जाके क्रिस्टलाइज फॉर्म में चली जाएगी। इस तरीके से मैकेनिज्म चलता है। हम इसको इस तरीके से समझते हैं कि जो रेट ऑफ डिसोल्यूशन है, जितना वो घुलते जा रहा है उतना ही क्रिस्टल फॉर्म में नीचे बनते जा रहा है। ठीक है, तो बेसिकली हम इसको एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि एक थिएटर है, उसमें सौ लोगों की कैपेसिटी है और एक मूवी चल रही है नॉन स्टॉप। अब उसको एक घंटे की मूवी है, एक घंटे बाद क्या करते हैं, हर दस बंदे एक गेट से निकल जाते हैं। तो कॉन्सेप्ट ये है कि वो हमेशा फुल रहना चाहिए। तो फुल कैसे रहेगा, दस बंदे वहाँ से निकलेंगे एक गेट से और दूसरे गेट से दस बंदे अंदर को एंटर कर जाएंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर हो रही है सॉल्युबिलिटी के केस में कि जितना नीचे जाके डिजोल्व हो रहा है उतना ही वो डिजोल्व हुआ हुआ चीज़ उसको डिस्प्लेस करके, मतलब वो वाला डिस्प्लेस्ड पार्ट नीचे जाके क्रिस्टलाइज हो जा रहा है और नीचे जाके बैठ जा रहा है। तो वो उसकी जो सैचुरेट सैचुरेशन है वो बना हुआ है, सैचुरेशन पॉइंट बना हुआ है कि इतना ये सैचुरेटेड तीस ग्राम ही घुला हुआ है at the end of the day. अब आप उसमें और मिलाते जाओगे और मिलाते जाओगे, सारा नीचे जाके बैठ जाएगा। उसके पीछे कॉन्सेप्ट यही है कि rate of dissolution is equals to rate of crystallization. Now temperature का क्या इफेक्ट पड़ता है? So with the increase of temperature solubility increases, solubility increase करती है। इसका मतलब यह है कि और सॉल्यूट को डिसॉल्व हम कर सकते हैं उस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में।
अब चलते हैं solution of gas in liquid पे। तो इसमें भी हम कुछ केस, कुछ एक्सपेरिमेंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले एन एच थ्री को वाटर में घोलते हैं। तो एन एच थ्री अगर वाटर में घुलेगा तो क्या होगा? Because N H three भी पोलर है वाटर की तरह, सो बोथ are क्या, both are polar, hence N H three soluble in H two O. ठीक है, तो इसीलिए एन एच थ्री इसमें घुल जाएगा। इसको हम मॉलिक्यूल के फॉर्म में भी देख सकते हैं। तो अगर एच टू ओ को देखें तो इसमें पोल्स जनरेट होते हैं, पोलर होता है। सिमिलरली एन एच थ्री में भी एक माइनस आ जाता है एन पे, पोल्स जनरेट हो जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए both are polar, hence N H three can be dissolved in water. Second experiment हम देखेंगे क्लोरीन को वाटर में, बट क्लोरीन जो है वो नॉन पोलर है। ठीक है, वो नॉन पोलर इसीलिए है क्योंकि उसका फ्री रेडिकल क्लीवेज होता है, मतलब फ्री रेडिकल वो फॉर्म में पाया बनता है, सी एल टू जो है एग्जिस्ट करता है। अगर उसको हम तोड़ेंगे तो तो क्लोरीन को अगर काटेंगे तो उसका एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों ही क्लोरीन ले जाएंगे, किसी पे भी प्लस किसी पे भी माइनस नहीं आएगा, hence it is non polar. और जो एच टू ओ है वो पोलर है, इसीलिए अब यहाँ पर हमने पढ़ा है लाइक डिजोल्व लाइक, तो इसीलिए it does not dissolve in water chlorine. ठीक है, okay, next is chlorine water में घुल जाता है, ये वाला हो गया, और नहीं घुलता है। और अगला है, अब हम अगेन बेंजीन को लेंगे, रिप्लेस कर देंगे, क्योंकि हमारा solution of gas and liquid है, तो अब हम लिक्विड को फिर से रिप्लेस कर देंगे और गैस को वही दोनों रखेंगे, एन एच थ्री और सी एल टू। तो सी एल टू जो है वो बेंजीन में घुल जाएगा, क्यों? क्योंकि लाइक डिसॉल्व लाइक, दोनों ही नॉन पोलर हैं, तो दोनों वो क्लोरीन बेंजीन में घुल जाएगा। सिमिलरली इसके हम पार्ट टू में देखें तो एन एच थ्री जो है, यानी कि अमोनिया जो है वो बेंजीन में नहीं घुलेगा, because ammonia is polar and benzene is non polar. ठीक है।